हेलो एवरीवन, सो दोस्तों आज हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं हिंदी व्याकरण के कुछ क्वेश्चन। हिंदी व्याकरण की बात की जाए तो ये पेपर आपका सात सौ बासठ पोस्ट कोड वाला पेपर है, जिसमें हिंदी व्याकरण के क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे। 151 से लेके 170 तक के जो क्वेश्चन थे वो हिंदी व्याकरण के क्वेश्चन थे। इनको हम डिस्कस करेंगे और इनके आंसर हम फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही आपको बताएंगे। और साथ में यदि बात की जाए यहाँ से हम ये भी देखेंगे कि किस तरह से आपके आने वाले एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। अब थोड़ी सी एक बात मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा, ठीक है, महत्वपूर्ण जानकारी है। जो भी बच्चा टीजीटी कमीशन की तैयारी कर रहा है या टीजीटी टेट की तैयारी कर रहा है तो उनके लिए हमने कोर्स लॉन्च कर दिए हैं, ठीक है। <clears throat> चाहे वो किसी भी साइंस का हो, चाहे वो आर्ट्स का हो, ठीक है, जेबीटी का हो, तो हमारे कमीशन के जो कोर्स है, सबसे पहले हमारा टीजीटी नॉन मेडिकल का कोर्स है, ठीक है। और इस इन सभी कोर्सों की फीस की बात की जाए तो <clears throat> चार हज़ार रुपये है। दोस्तों फीस से आपसे मैं आपसे एक बात शेयर करना चाहूँगा, फीस हमारी क्या होती है? फीस हमारी फीस नहीं होती, आपको भी पता है। आप नॉन मेडिकल की कोचिंग लेंगे तो आपसे कम से कम भी मैं मान के चलता हूँ कि दस हज़ार के करीब आपसे कोचिंग की फीस फीस ली जाएगी, ठीक है। किसी भी इंस्टीट्यूट में जाइए, आप ऑफलाइन क्लासेस कीजिए, आपको पता लग जाएगा फीस का स्ट्रक्चर। हमारी ये फीस क्या होती है, हमारा ये नेट का चार्ज होता है, वेबसाइट का चार्ज होता है, ठीक है, एप्लीकेशन का चार्जेज होता है, तो उसमें वही हमारी फीस है। हम इसमें कुछ भी नहीं कमा पाते, ठीक है। हमारे को पता है जब हम लाइव सेशन रखते हैं तो कितना नेट यूज़ होता है और कितना हमारा खर्चा आता है, ठीक है। तो ये फीस आपकी इन्हीं की है, ठीक है, इसीलिए हमने इतनी फीस रखी है, ठीक है। <clears throat> आपको भी पता होगा कि कितनी फीस होती है। इसमें क्या होगा, टीजीटी नॉन मेडिकल का आपको कोर्स मिलेगा, ठीक है, लाइव क्लासेस मिलेगी, रिकॉर्डेड क्लासेस होगी, टेस्ट सीरीज होगी और एक्सपर्ट हो जाओ, जो आपका सब्जेक्ट का एक्सपर्ट होगा उसके साथ आपकी गाइडेंस होगी, उसके निर्देश में रह के आप पढ़ोगे, ठीक है। टीजीटी मेडिकल का कोर्स है, टीजीटी आर्ट्स का कोर्स है और जेबीटी कमीशन जो आपका हाल ही में पेपर होना है उसका एक कोर्स है। मात्र किस कितनी फीस है इसकी, कमीशन के पेपर की बात की जाए तो इसकी चार हज़ार फीस रखी गई और ये व्हाट्सएप नंबर है, ठीक है। जानकारी के लिए आप इस पर संपर्क कर सकते हैं। अब टेट की बात कर लेते हैं। टेट की बात की जाए दोस्तों तो टेट का हमारे पास कौन-कौन से कोर्स है, <clears throat> पंद्रह सौ रुपये फीस है, ठीक है, बहुत मिनिमम फीस है दोस्तों, ठीक है। नॉन मेडिकल कोर्स है इसमें, मेडिकल का है, ठीक है, शास्त्री का है, आर्ट्स का है, जेबीटी का है और एलटी का है, ठीक है। तो देख लेना इसमें, इसमें लाइव क्लासेस होगी, रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेगी आपको, ठीक है। जो लाइव होगी वही रिकॉर्ड होगी। इसका एक बेनिफिट होता है, मैं बेनिफिट आपको बताऊं तो इसका बेनिफिट क्या होता है। <clears throat> क्या होगा, आप लाइव क्लास अटेंड नहीं कर, कर पा रहे हो तो क्या होगा, उसी क्लास का आपको वीडियो जो रिकॉर्ड होके हमारी एप्लीकेशन पे मिल जाएगा, ठीक है। आप उसको बाद में वॉच कर सकते हैं, जितने मर्जी टाइम उसको आप वॉच कर सकते हैं, ठीक है। उसके नोट्स मिलेंगे आपको, उसी टॉपिक का टेस्ट सीरीज या टेस्ट मिलेगा आपको, ठीक है, मॉक टेस्ट जिसे कहते हैं वो मिलेगा। ये आपको इसमें इतना बेनिफिट होता है। अब साथ में यदि बात की जाए आपने ज्वाइन कैसे करना है, ज्वाइन की बात की जाए तो आपने यदि डेमो क्लासेस लगानी है, डेमो क्लासेस देखनी है तो आपने जाना है गूगल प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आपने करियर स्टडी एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, ठीक है। डाउनलोड करी, इसको ओपन करना है, इसमें आपने रजिस्टर करना है अपने को, ठीक है। रजिस्टर में आपकी ईमेल आईडी पड़ेगी, ठीक है, वो आप कर लेंगे। तो रजिस्टर करने के बाद आपके पास सारे कोर्सेज शो हो जाएंगे, तो उसमें आप डेमो क्लासेस देख सकते हैं। आपने परचेज करना है तो वहाँ से आप खरीद सकते हैं, ठीक है। तो ये तो होगी आपकी कोर्स से संबंधी जानकारी। अब पेपर पे आप, पेपर की बात की जाती है तो इसमें क्वेश्चन पूछे गए आपसे 51 से लेके 51 से लेके दोस्तों आपके 70 तक के जो क्वेश्चन थे वो आपके हिंदी व्याकरण के क्वेश्चन थे। इनको हम डिस्कस करेंगे और साथ में आपको पता ही है हमारा कि हम क्वेश्चनों को ही डिस्कस करते नहीं करते, साथ में हम यहाँ से ये भी देखे, देखते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुके हैं और किन किन क्वेश्चनों की आने की संभावना है। ये हमारा मकसद रहता है और हमारा मकसद ये रहता है कि कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कवर करवाया जा सके, ठीक है। और ये है आपका, इसमें क्वेश्चन पूछा गया है हृदय किस तरह से लिखा जाता है। तो फाइनल आंसर की यदि बात की जाए 51 का राइट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। हृदय आपको आता होगा, ठीक है, इस तरह से लिखा जाता है। आगे है विदे, विशेष किस तरह से लिखा जाता है, विशेष किस तरह से लिखा जाता है सभी को आता होगा। फिर 152 का राइट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन सी, ठीक है। अब बात की जाए उत्पन्न, उत्पन्न किस तरह से लिखा जाता है सभी को आता होगा इसका राइट आंसर भी, और इसका राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, ठीक है। पूजनीय काफी मोस्ट है, पूजनीय दो तीन बार रिपीट हो चुका है, ठीक है। 154 का ऑप्शन सी सही होगा, पूजनीय इस तरह से लिखा जा, जाता है, ठीक है। राजनीति की बात की जाए तो राजनीति किस तरह से लिखा जाता है, 155 का राइट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है। राजनैतिक इस तरह से लिखा जाता है, राजनीतिक नहीं होता, राजनैतिक होता है शुद्ध शब्द, ठीक है। अब यहाँ से आपने कौन कौन से शब्द ध्यान में रखने हैं उनको मैं बता देता हूँ। साहित्य, साहित्य की बात की जाए तो साहित्य इस तरह से नहीं लिखा जाता, साहित्य इस तरह से लिखा जाता, तो इसमें आधा होता है। श्रीमान की बात की जाए, श्रीमान में न हलत होता है, ये आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। सन्यासी की बात की जाए, सन्यासी में न भी होता है और बिंदी न वाली भी होती है, ये इस तरह से सन्यासी लिखा जाए। पारिवारिक होता है, पारिवारिक होता है दोस्तों, पारिवारिक नहीं होता, ठीक है। निस्वार्थ की बात की जाए, निस, निस में आपका विसर्ग होगा और स्वार्थ आपका इस तरह से लिखा जाता है। भाग्यवान की बात की जाए, भाग्यवान में आपका इस तरह से लिखा जाता है, न इसमें हलंत होता है। पूज्य की बात की जाए, पूज्य इस तरह से लिखा जाता है। आजीविका की बात की जाए तो आजीविका इस तरह से लिखा जाता है। अभ्यास की बात की जाए तो अभ्यास नहीं होता, अभ्यास होता है। त्योहार में दो मात्राएं नहीं होती, और की सिंगल मात्रा होती है त्योहार में। अनुगृहित, अनुगृहित नहीं होता, र की मात्रा नहीं होती है, री की मात्रा होती है अनुगृहित में। कंठ की बात की जाए तो ये वाला न नहीं होता, ये वाला बिंदी वाला न होता है, ठीक है। क्षत्रिय की बात की जाए, क्षत्रिय इस तरह से लिखा जाता है, ना कि क्षत्रिय होता है, ना कि क्षत्रिय होता है, ना कि क्षत्रिय होता है, ठीक है। पुण्य की बात की जाए, पुण्य इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है, ये आपने ध्यान में। अनुसरण काफी बार पूछा जा चुका है, पुण्य अनुसरण, और आपको पता होगा कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए, ठीक है। अनुसरण इस तरह से लिखा जाता है, इसमें स सलगम वाला स नहीं होता, इस तरह का स होता है, ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना है क्वेश्चन। तो ये दोस्तों किसी ना किसी एग्जाम में आ चुके हैं क्वेश्चन, ठीक है।
तो ये आपने ध्यान में रखना है। आगे आता है संधि का सेक्शन 156 से लेके 160 तक के जो क्वेश्चन है वो आपके संधि के क्वेश्चन है। इसमें है पवन, पवन का संधि विच्छेद क्या होगा? 156 का राइट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन सी, बी सही हो जाएगा, प प्लस अन, ठीक है। पवन, पवन को आपने ध्यान में रखना है, प प्लस अन पवन। अब प इत्र, पवित्र को आपने ध्यान में रखना है यहाँ से, पे प्लस अल पायल को आपने ध्यान में रखना है, चे प्लस अन चयन को आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। इस तरह से इनका संधि विच्छेद होगा। उद्योग की बात की जाए, उत प्लस योग क्या होगा, इसका संधि विच्छेद होगा। 157 की बात की जाए, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए सही हो गया यहाँ से। अब क्वेश्चन कौन कौन से क्वेश्चन आपसे यहाँ से ध्यान में रखने हैं, आ प्लस छेद, आछेद को आपने ध्यान में रखना है, उत प्लस हरण, उदाहरण को आपने ध्यान में रखना है, उत प्लस लेख, उल्लेख को आपने ध्यान में रखना है, उत प्लस नति, उन्नति को आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। आगे है संधि आपका मनोरथ, मनोरथ का संधि क्या होगा, मनः प्लस रथ, ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा यहाँ से, ठीक है, ऑप्शन सी सही होगा 58 का, ठीक है। अब यहाँ से क्वेश्चन कौन कौन से ध्यान में रखना है, एक तो आपने मनः प्लस योग को आपने ध्यान में रखना है, मनयोग, मनः प्लस ज, मनोज को आपने ध्यान में रखना है, नी, नी प्लस <clears throat> नी प्लस जल, निर्जल को आपने ध्यान में रखना है, ठीक है, विसर्ग होगा नी में, ये आपने ध्यान में रखना है। और आपने नी प्लस गुण, निर्गुण को ध्यान में रखना है, पुरह प्लस पुरस्कार को आपने इस तरह से संधि विच्छेद होता है, नह प्लस इक नायिका इसका संधि विच्छेद होगा, नह प्लस इका नायिका का संधि विच्छेद इस तरह से होगा। ये क्वेश्चन आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। आगे है अन्वेषण, अन्वेषण की बात की जाए तो इसका संधि विच्छेद बनेगा 159 का ऑप्शन अनु प्लस एसण, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है। अब आपने यहाँ से एक मनु प्लस अंतर आपने ध्यान में रखना है, मनवंतर इस तरह के संधि विच्छेद होता है, पूछा जा चुका है, ठीक है, मोस्ट है। परीक्षक की बात कीजिए, पुलिस के एग्जाम में भी पूछा जा चुका है, HPSSC के एग्जाम में तो आप मान के चलिए कम से कम पांच बार पूछा जा चुका है, ठीक है। परीक्षक की बात की जाए तो इसका 160 का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी सही हो जाएगा, परीक्षक इस तरह से लिखा जाता है। आगे यह क्वेश्चन आपके पास, लकड़ी शब्द, लकड़ी शब्द किस तरह का शब्द है, 161 की बात की जाए तो ये आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, देशज शब्द है। अब देशज शब्द की बात आई है तो देशज से आपने पगड़ी को ध्यान में रखना है, लुटिया को आपने ध्यान में रखना है, चिड़िया, कपास, सीताफल, नारी, बीमारी, ईमानदारी, ये पूछे जा चुके हैं क्वेश्चन। कपास, सीताफल, नारी, बीमारी, ईमानदारी, लुटिया, चिड़िया, पगड़ी, ये आपकी देशज शब्द है। विदेशी की बात की जाए तो कैंची, चाय, बटन, अपील, आदमी, तौलिया, ये सभी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, ठीक है, इनको भी आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। कौन कौन से विदेशी, कैंची, चाय, बटन, अपील, आदमी, तौलिया। आगे है हाथी का स्त्रीलिंग आपको बताना है। हाथी का स्त्रीलिंग 162 की बात की जाए ऑप्शन सी सही हो जाएगा, हथीनी, ठीक है, ऑप्शन सी सही हो गया। अब यहाँ से आपने बात की जाए तो आपने ध्यान में रखना है स्त्रीलिंग शब्द कौन कौन से, तो धनवान ध्यान में रखना है, धनवती इसका स्त्रीलिंग होगा, सेवक का सेविका स्त्रीलिंग होगा, चौधरी का चौधराइन क्या होगा स्त्रीलिंग होगा, जुल्हा का जुलाइन क्या होगा स्त्रीलिंग होगा। ये क्वेश्चन आपने यहाँ से ध्यान में रखना है, ये किसी न किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ठीक है, अपने ध्यान में रखना है इनको। कायर की बात की जाए, कायर का बहुवचन आपको बताना है। कायर का 163 का राइट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन ए कायर।
कायर का कायर ही बहुवचन रहता है। 163 की बात की जाए तो ऑप्शन आपका ये सही हो गया। अब यहाँ से आपने वह का वे, ये पुलिस के एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। वह का वे क्या होता है? बहुवचन होता है। प्रेम का प्रेम ही बहुवचन होता है। बारी का बारी ही बहुवचन होता है। प्राग का प्राग ही बहुवचन होता है। ये आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। आगे है आपके पास लखपति में समास। लखपति की समास की बात की जाए तो समास का आपको पता होगा, इसमें सेकंड सब प्रधान हो रहा है, तो सेकंड सब प्रधान किस आपके उपन्यास में मिलता है? 164 की बात की जाए तो ऑप्शन आपका सी बी सही हो जाएगा। तत्पुरुष समास का क्या होता है, इसकी परिभाषा होती है, इसमें सेकंड जो दूसरा पद होता है वो प्रधान होता है। जैसे राजनाथ भी पूछा जा चुका है, राजनाथ में भी दूसरा शब्द प्रधान है। लखपति हो गया, पथ भ्रष्ट आपने ध्यान में रखना है, देवालय को आपने ध्यान में रखना है, देशभक्ति को आपने ध्यान में रखना है तत्पुरुष के, ठीक है। अव्ययीभाव की बात की जाए, इसमें आपका पूर्व पद प्रधान होता है, ठीक है। पहले पद में ही उपसर्ग लगा होता है, जैसे प्रति प्लस दिन, प्रतिदिन <clears throat> यथाकर्म, ठीक है। द्वंद्व की बात की जाए, इसमें दोनों पद प्रधान होते हैं, जैसे धर्माधर्म, ठीक है, ऊंच नीच, <clears throat> दोनों शब्द प्रधान होते हैं द्वंद्व में। बहुव्रीहि की बात की जाए तो चतुर चतुरानन आपने ध्यान में रखना है, ना तो पहला पद ना ही दूसरा पद, अन्य अर्थ निकलता है इसमें, ठीक है, <clears throat> कोई अन्य अर्थ निकलता है। चतुर्मुख आपने ध्यान में रखना है, बहुव्रीहि समास से है। अल्प बुद्धि भी पूछा जा चुका है, चतुर्मुख भी पूछा जा चुका है, चतुर चतुर आनंद भी पूछा जा चुका है। दोस्तों यदि बात की जाए चतुर चतुर्मुख, चतुर्मुख यदि ऑप्शन में आपके द्विगु समास दिया है और बहुव्रीहि नहीं दिया है तो आपने द्विगु समास करना है, क्योंकि इसमें संख्या भी आ रही है, ठीक है। आगे है ठगना की भाववाचक संज्ञा। ठगना की भाववाचक संज्ञा आपने बताना है, ठगी ठगी होगा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। अब यहाँ से आपने कौन कौन से शब्द ध्यान में रखना। मीठा का मिठास होता है भाववाचक संज्ञा, मधु का मधुरता भाववाचक संज्ञा होता है, सज्जन का सज्जनता भाववाचक संज्ञा होती है। ये पूछे जा चुके हैं, आपको पता होगा। मधु, ये आपने ध्यान में रखना है, सज्जनता का मधु का मधुरता, सज्जनता का सज्जन, सज्जन का सज्जनता आपका भाववाचक संज्ञा होता है, ये आपने ध्यान में रखना है। आगे तेज, तेज का विशेषण आपने बताना है, तो तेज का विशेषण होगा 166 की बात की जाए तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, तेजस्वी, ठीक है। अब यहाँ से कौन कौन से शब्द ध्यान में रखना है। मधुर का मधुर, मधु का मधुर क्या होगा, विशेषण होगा। भार का भारी ही, भार का भारी विशेषण होगा, ठीक है, भार संज्ञा है। साहस का साहसी विशेषण होगा। अपेक्षा का अपेक्षित भाव विशेषण संज्ञा होगी, विशेषण होगा। और देव का दैविक क्या होगा, विशेषण होगा। दिन का दैनिक क्या होगा, विशेषण होगा। यज्ञ का याज्ञिक विशेषण होगा, ये पूछा जा चुका है, ठीक है। दिन का दैनिक पूछा जा चुका है, देव का दैविक पूछा जा चुका है, साहस का साहसी पूछा जा चुका है, ठीक है। ये जो नोट किए हुए यहाँ पे मैंने <clears throat> पॉइंट, ये सभी पूछे जा चुके हैं किसी न किसी एग्जाम में। <clears throat> आगे है अतिरिक्त में उपसर्ग। अतिरिक्त में उपसर्ग आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ऑप्शन ए अति इसमें उपसर्ग है। उपसर्ग पहले लगता है, प्रत्यय बाद में लगता है। अति की बात की जाए तो अति का क्या अर्थ होता है, अधिक या ऊपर, ठीक है। अतिरिक्त में उप, अति उपसर्ग है, अतिशय में अति है, ठीक है। आत्मिक, आत्मिक की बात किया अति इसमें उपसर्ग है। अत्यंत में भी आपका अति उपसर्ग है, अतिक्रमण में भी आपका अति उपसर्ग है। अत्याचार की बात की जाए तो इसमें भी आपका अति उपसर्ग है। ये उपसर्ग से आपने ध्यान में रखने हैं क्वेश्चन, ठीक है, अति वाले। <clears throat> आगे है अंग का पर्यायवाची आपको बताना है। तो अंग के पर्यायवाची होते हैं देह, शरीर, तन, काया। तो इसका राइट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन ए, देह। ठीक है, अब यहाँ से बात करेंगे कानन। कानन किसका पर्यायवाची है? कानन का, कानन है अरण्य। अरण्य मतलब कि वन, जंगल, विपिन, कानन, निपिड़, कांतार, ये इसके पर्यायवाची है अरण्य के। ठीक है, ये आपने ध्यान में रखने हैं। अब मद की बात की जाए, मद किसका पर्यायवाची है? अहंकार का मद पर्यायवाची है। ठीक है, दंभ है, घमंड है, दर्प है, अभिमान है, मद है, अहम है, गर्व है, गमान है, ये किसके? अहंकार के पर्यायवाची है। ठीक है, दृग की बात की जाए, दृग की बात की जाए तो ये किसका पर्यायवाची होगा? आंख का, आंख का पर्यायवाची दृग होता है। नयन होता है, लोचन होता है, नेत्र होता है, चक्षु होता है, दृग होता है, विलोचन होता है। तो ये शब्द आपने ध्यान में रखने हैं। ठीक है, अपहरण का विलोम विलोम बताना है आपने। अपहरण का विलोम होगा ऑप्शन आपका 169 की बात की जाए तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ग्रहण। अब ऑप्शन तो आपका डी सही हो गया। अब यहां से आपने कौन कौन से शब्द ध्यान में रखने हैं। अति का क्या होगा? अल्प विलोम होगा। ठीक है, और अल्पज्ञ का बहुज्ञ विलोम होगा। आवृत का अनावृत क्या होगा? विलोम होगा। यहां से आपने एक तो उत्तम का साधारण ध्यान में रखना ही पूछा जा चुका है। आह्वान का विसर्जन क्या होता है? विलोम होता है। अवकाश का अनवकाश विलोम होता है। उत्थान की बात की जाए तो पतन इसका विलोम होता है। ये शब्द आपने ध्यान में रखने हैं। लास्ट क्वेश्चन की बात की जाए 170 की, बहुत चढ़ाकर बड़ा चढ़ाकर कही हुई बात के लिए उपयुक्त शब्द, काफी बार हमने डिस्कस किया है इसको। इसका राइट आंसर बनेगा आपका 170 की बात की जाए ऑप्शन डी अतिशयोक्ति। अब यहां से तो ऑप्शन आपका डी सही हो गया। अब अभिष्ट, जो अभीष्ट है आपका, जिस वस्तु को पाने की इच्छा की जाए उसे क्या कहते हैं? अभीष्ट। ये पूछा जा चुका है। अंतपुर मतलब महल के भीतर का भाग क्या कहलाता है? अंतपुर। महल के भीतर के भाग के लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? अंतपुर। ठीक है, अन-, अनिर्वचनीय की बात की जाए तो जो वचन द्वारा कहा नहीं जा सके उसे कहते हैं अनिर्वचनीय। ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना है। तो ये थे दोस्तों हिंदी के क्वेश्चन जो हमने आपके साथ डिस्कस किए। और तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। ठीक है, सेशन आपको अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, क्योंकि लाइक करना आपका फर्ज है दोस्तों। लाइक करेंगे तो हमारे को मोटिवेशन मिलता है। ठीक है, मोटिवेशन मिलेगा हमारे को तो हम और अच्छे अच्छे सेशन आपके लिए रोज लाते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, तो धन्यवाद दोस्तों। लाइक जरूर करना है, नहीं तो आपको जरूर पाप लगेगा दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों। ठीक है।